अगर आप Tarot में, Occult में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टीन्थ मई से लेकर नाइनटीन्थ मई तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं। और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ पेंटिकल्स। तो देखिए सबसे पहली चीज़ पेंटिकल्स का कार्ड है, कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों की तरफ से, मनी पैसे की तरफ से एक बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए स्पेशली मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड ये एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए ये कार्ड कहीं फैमिली का भी होता है और जो लोग हमारे प्रोफेशनल फ्रंट में हमारे साथ काम करते हैं वो हमारी प्रोफेशनल फैमिली होते हैं और एक पर्सनल फैमिली तो होती ही होती है। और किसी ना किसी लेवल पे कुछ के लिए प्रोफेशनल फैमिली की इन्वॉल्वमेंट, इंटरफेरेंस और कुछ के लिए पर्सनल फैमिली की इन्वॉल्वमेंट रहती हुई दिख रही है। और हो सकता है किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ आप कनेक्ट कर रहे हैं या फिर चाह रहे हैं और लैंड प्रॉपर्टी पे हो सकता है आप फोकस कर रहे हैं। ऑल इन ऑल देखिए ये भी काफ़ी अच्छा आपके लिए रहता हुआ दिख रहा है। हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई गेट टुगेदर हो रहा है, रीयूनियन हो रहा है, या फिर कुछ बड़ा आप प्लान कर रहे हैं, कुछ परमानेंट आप प्लान कर रहे हैं, या सिंपली you know बहुत ही एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक मुद्दों पे आप जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनसे बात कर रहे हैं, उनसे कनेक्ट कर रहे हैं, तो बहुत एक गेट टुगेदर, रीयूनियन, सेलिब्रेशन वाली एनर्जीज भी प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। I know देखिए सेलिब्रेशन ज़्यादा पर्सनल फ्रंट में होती है, प्रोफेशनल में होती नहीं है, लेकिन जब हम अपने टीम मेंबर्स के साथ मिलते हैं या फिर से कहूँगी उन लोगों के साथ मिलते हैं जो हमारे साथ काम करते हैं, साथ ही साथ कुछ इम्पॉर्टेंट मुद्दों पे डिस्कशन होता है, ईटिंग ड्रिंकिंग भी होती है, तो कहीं वो एक तरीके की सेलिब्रेशन हो, होती है। तो देखिए नटशेल में मैं ये भी कह सकती हूँ कि ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं, ज़्यादा you know आप जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये कार्ड फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, तो प्रोफेशनल फैमिली के साथ आप कनेक्ट कर रहे हैं, इंटरैक्ट कर रहे हैं और कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड फिर से कहूँगी फ़ायदा आपको इस वीक या तो हो रहा है या फिर जो भी आप कर रहे हैं आपको ऐसे लग रहा है कि यस अब वो फ़ायदा हो जाएगा, अब वो एक परमानेंट वाली चीज़ आप क्रिएट कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए पेंटिकल्स के कार्ड हैं, तो ओवरऑल ही चाहे प्रोफेशनल फ्रंट हो चाहे पर्सनल फ्रंट हो, आप काफ़ी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं और कहीं पर्सनल फ्रंट में अपनी किसी हॉबी को आप परस्यू कर रहे हैं या फिर काफ़ी इंडिपेंडेंटली चीज़ों को करना चाह रहे हैं। होता है ना कभी कभी हम बहुत ज़्यादा लोगों पर डिपेंडेंट हो जाते हैं, कभी इमोशनल लेवल पर डिपेंडेंट हो जाते हैं, कभी मेंटल लेवल पे, कभी फिजिकल लेवल पे। तो इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस you know मैंने खुद से ही सब कुछ करना है और इमोशनल स्पेसिफिकली डिपेंडेंसी आप किसी के ऊपर भी नहीं चाह रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि इमोशनली काफ़ी स्ट्रांग रहते हुए दिख रहे हैं। पीछे जो भी आपने एफर्ट्स करे, किसी भी चीज़ के लिए मेहनत करी, आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिला, पॉजिटिव आउटकम मिला, इस वीक कहीं आप उसको एंजॉय करना चाह रहे हैं। और देखिए हो सकता है कि आप लोगों के साथ एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन ये कार्ड कहता है कि आप खुद के साथ ज़्यादा एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। इस वीक आपका खर्चा हो सकता है, आप कोई चीज़ बहुत टाइम से परचेज़ करना चाह रहे थे, नहीं कर रहे थे या नहीं कर पा रहे थे, इस वीक आप परचेज़ कर सकते हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि अपने घर को आप और ब्यूटीफाई करना चाह रहे हैं, अपने घर का रेनोवेशन कराना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए ये खर्चा किसी भी चीज़ पे हो सकता है, लेकिन ज़्यादा लग्जरी लाइफस्टाइल या फिर अपने ऊपर आप ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं, अपनी हॉबी के ऊपर आप ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए इस वीक के लिए आप लोगों के लिए तीन पेंटिकल्स कार्ड्स, पेंटिकल्स के कार्ड्स हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी चार में से तीन पेंटिकल्स के कार्ड्स हैं। और पेंटिकल्स कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। इन्हीं से ही रिलेटेड स्टेबिलिटी, इन्हीं से ही रिलेटेड जो हैप्पीनेस, जॉय हमें मिलती है उसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो ओवरऑल ही देखिए एक कंफर्ट, लग्जरी रह सकती है। और कहीं you know आप मटेरियलिस्टिक चीज़ों को एंजॉय कर रहे हैं या फिर यहाँ पे कार्ड आपको कह रहे हैं कि भाई आप मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को एंजॉय करें, प्रैक्टिकल रहें, रियलिस्टिक रहें। तो देखिए ओवरऑल ही ये वीक आप लोगों के लिए फिर से मैं कहूँगी काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green, all shades of yellow आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक सोच, एक प्लानिंग आपके मन में ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। यानी कि हो सकता है कि एक्सटर्नली बहुत कुछ एक्टिविटी नहीं हो रही है या फिर आप बहुत किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होना चाह रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं करना चाह रहे हैं, आप थोड़ा सा पॉज लेके फ्यूचर से रिलेटेड प्लानिंग करना चाह रहे हैं या फिर फ्यूचर में जो भी आप चाहते हैं उसके लिए अभी करंटली क्या करना है उसके ऊपर आप फोकस कर रहे हैं, उसके ऊपर आप अटेंशन दे रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है और थोड़ा सा ये डिसीजन, ये चॉइस डिफ़िकल्ट है और इसी से ही रिलेटेड भी एक सोच आपके मन में रहती हुई दिख रही है। और देखिए, अगर इस कार्ड को आप देख पा रहे हैं तो इस कार्ड में जो फिगर है वो बीज बो रही हैं और जो भी फल हम अभी चाहते हैं या फिर लाइफ में हम फ्यूचर में चाहते हैं उसके लिए सबसे पहला स्टेप होता है हम बीज बोएं। तो कहीं इस वीक आप बीज उसी चीज़ के लिए बोते हुए दिख रहे हैं, उसी चीज़ की तैयारी करते हुए दिख रहे हैं और फिर से कहूँगी उसी से ही रिलेटेड एक सोच रखते हुए दिख रहे हैं, प्लानिंग रखते हुए दिख रहे हैं। यानी कि जो भी फ्यूचर में आपको चाहिए उसके लिए आपका क्या कोर्स ऑफ एक्शन होना चाहिए, क्या डिसीजंस, क्या चॉइसेस होने चाहिए। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए, दोनों ही फ्रंट्स के लिए पेंटिकल्स के कार्ड हैं और ये कार्ड कहते हैं कि ओवरऑल ही आप काफ़ी प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं, कहीं आप इमोशंस, फीलिंग्स के बेसिस पर चीज़ों को नहीं करते हुए दिख रहे हैं। एंड एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड सबसे पहली चीज़ मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी भी तरीके का गेन, किसी भी तरीके का फ़ायदा होने की बात करती है। या फिर जो भी इस वीक हो रहा है आपको ऐसे लग रहा है कि यस, आगे चलकर वो एक गेन, वो एक फ़ायदा हो जाएगा। और दूसरी बात देखिए, ये एस का कार्ड है, एसेस नई बिगनिंग की बात करते हैं। तो पर्सनल फ्रंट में एक नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं और कहीं बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पे फिर से मैं कहूँगी इस बिगनिंग को आप करना चाह रहे हैं। इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स या तो मिसिंग दिख रहे हैं या फिर से उनके बेसिस पे आप कुछ नहीं करना चाह रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अब देखिए, नई बिगनिंग सब Taurus के लिए डिफर कर सकती है। कुछ के लिए नया घर हो सकता है, कुछ के लिए you know नई कोई ज्वेलरी हो सकती है, कुछ के लिए नई गाड़ी हो सकती है। अगेन सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन किसी भी तरीके की नई चीज़ या तो आपकी लाइफ में आ रही है या फिर आप लाना चाह रहे हैं। और देखिए, यहाँ पर मैंने आपको बड़ी ही एक मटेरियलिस्टिक चीज़ों के बारे में बात करी क्योंकि पेंटिकल्स का कार्ड मनी, पैसे से रिलेटेड You know चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है और बड़ी बड़ी चीज़ों को बताया मैंने, लेकिन कुछ के लिए बहुत छोटी मोटी भी नई नई चीज़ें आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। अगेन ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ओवरऑल ही ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में काफ़ी एक न्यूट्रल सी एनर्जीज़ हैं और पर्सनल फ्रंट में कहीं फिर से कहूँगी मनी पैसे से रिलेटेड चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं, एक स्टेबिलिटी एक सिक्योरिटी भी आती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है लिटरली आपको कोई गिफ्ट मिल रहा है या फिर किसी को आप कोई गिफ्ट देना चाह रहे हैं, ज़्यादा आपको मिलता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप इस वीक करें बहुत करेजियसली करें, बहुत बोल्डली करें, क्योंकि देखिए मैंने देखा कि दोनों ही कार्ड्स में आप बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं, विच इज़ वेरी गुड. लेकिन साथ ही साथ एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी रखें, अपने गोल अपने मकसद के लिए काफ़ी मोटिवेटेड भी रहें और फिर से कहूँगी बहुत बोल्डली बहुत करेजियसली डिसीजंस लें, चॉइसेस लें, अपने गोल अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। पेंटिकल्स का कार्ड Tarot में मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। तो ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो यही चीज़ें फोकस एरिया रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि कैसे आपके प्रोफेशनल फ्रंट में एक फाइनेंशियल ग्रोथ आए, मनी पैसे से रिलेटेड आप अपने गोल अपने मकसद को अचीव कर पाएँ, आप उस पर फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कहीं you know ऐसा ही हो रहा है, यानी कि एक फाइनेंशियल ग्रोथ हो रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि यस जो एक गोल आपका मनी से रिलेटेड है उसको आप अचीव कर लेंगे और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी भी रहती हुई दिख रही है। क्योंकि यहाँ पे क्वीन का कार्ड है, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई फीमेल हैं और आपको इन्हीं सब चीज़ों में हेल्प कर रही हैं, सपोर्ट कर रही हैं। तो ओवरऑल फिर से मैं कहूँगी कि मनी पैसे से रिलेटेड ये भी ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है या फिर इस पर फोकस रह रहा है और स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड अगर मैं नटशल में आपको बताऊं, सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन की बात करता है, लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ कहीं you know fun, मज़ा, मस्ती करने की बात करता है, change of place, change of residence की भी बात करता है और पर्सनल फ्रंट में इसी से ही रिलेटेड कुछ ना कुछ रहता हुआ दिख रहा है।
फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई बड़ी सेलिब्रेशन जैसे मैरिज होती है, नामकरण होता है, या फिर जब नया घर बनता है तो एक सेलिब्रेशन होती है, इस तरीके की एक्टिविटीज़ हो रही हैं और आप बहुत ज़्यादा उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा उसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं। कुछ के लिए छोटी मोटी you know gatherings हो सकती हैं, जैसे कि होता है ना, जो भी हमारे क्लोज सर्कल के लोग हैं हम उनके साथ डिनर पे जाते हैं, हम एक गेट टुगेदर करते हैं, उनको घर में इनवाइट करते हैं। तो देखिए जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन किसी भी तरीके की किसी भी लेवल पे छोटी या बड़ी सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन रहता हुआ दिख रहा है। और जैसे मैंने अभी बताया कि change of place, change of residence की भी बात करता है। कुछ के लिए हो सकता है आप वेकेशन पे जा रहे हैं, जाना चाह रहे हैं, या फिर आप अपने घर को रेनोवेट कर रहे हैं, या you know आप अपने घर में कुछ चेंजेस लाना चाह रहे हैं। तो देखिए ये कार्ड पॉजिटिव चेंजेस की भी बात करता है और कुछ इस तरीके की भी एनर्जीज इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकती हैं। All in all personal front बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है और प्रोफेशनल फ्रंट भी ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं ओवरऑल ही स्टेबिलिटी की बात करता है। अब देखिए पर्सनल फ्रंट में फोर नंबर का कार्ड है, फोर नंबर कहीं स्टेबिलिटी सिक्योरिटी को रिप्रेजेंट करता है और क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी कहीं स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करता है। और देखिए इन जनरल का कार्ड भी अगेन इन्हीं एनर्जीज को और ज़्यादा कंफर्म करता है। तो एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी सिक्योरिटी किसी लेवल पे या तो आ रही है या फिर जो भी इस वीक आप कर रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, आपको ऐसा लग सकता है कि बस अब वो एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी या फिर स्टेबिलिटी आपकी लाइफ में आ जाएगी। और गाइडेंस के हिसाब से देखें तो ये कार्ड कहता है कि आप बहुत सिक्योर, बहुत सेफ होके चीज़ों को डील करें, आप किसी भी तरीके का रिस्क ना लें, बहुत कोई ऐसा बिना सोचे समझा चांस ना लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से रेड, मेरून, रस्ट शेड्स के कलर्स आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है five of swords. Five of swords का कार्ड Tarot में अनफेयर एनर्जीज की बात करता है, पॉलिटिक्स की बात करता है, मैनिपुलेटिव एनर्जीज को भी रिप्रेजेंट करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो क्योंकि ये ज़िंदगी है, ऐसा तो कभी पॉसिबल ही नहीं हो सकता कि हमें एक जगह से दूसरी जगह जाना है, रास्ते में कभी भी हमें रेड लाइट ना मिले, खड्डे ना मिले, ट्रैफिक जाम ना मिले। देखिए रेड लाइट, ट्रैफिक जाम ये पार्ट एंड पार्सल है अगर हमें एक जगह से दूसरी जगह जाना है। इसी तरीके से लाइफ में जो भी हम कर रहे होते हैं, चाह रहे होते हैं, छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले होना पार्ट एंड पार्सल होता है।
हमें इनसे नहीं घबराना चाहिए। और जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ये कार्ड कहीं अनफेयर एनर्जीज़ की बात करता है, तो हो सकता है कैंसेरियंस आपको ऐसा लग रहा है इस वीक कि भाई आप ये डिज़र्व नहीं करते थे, आप बेटर चीज़ें डिज़र्व करते थे, या आपके साथ फेयर नहीं हो रहा है। हो सकता है अगर आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड से हैं तो आपको ऐसा लग रहा है कि पॉलिटिक्स आपके वर्क फ्रंट में चल रही है, या फिर अदरवाइज़ भी ऐसी एनर्जीज़ हैं जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, आपको थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहे हैं। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा कि इस तरीके की एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती हैं। और इसका सबसे अच्छा हल सोल्यूशन यही होता है कि हम बहुत बड़े डिसीजंस, बहुत बड़ी चॉइसेस ऐसी एनर्जीज में ना लें, हम बड़ा एक्शन इनिशिएटिव ना लें, हम बहुत हाई एक्सपेक्टेशन किसी भी इंसान से ना रखें, हम ब्लाइंड ट्रस्ट किसी पर भी ना करें। और अगर इन चीज़ों का आप ख्याल रखते हैं इस वीक को आप बेहतर करेंगे, और अगर आपने इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखा तो आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज की बात करता है, आदान प्रदान की बात करता है, और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, अगेन थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए फाइनेंसेस से रिलेटेड आदान प्रदान, गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज रह सकती हैं। कुछ के लिए इमोशंस, फीलिंग से रिलेटेड हो सकता है, यानी कि आप अपनी फीलिंग्स, इमोशंस किसी के साथ शेयर कर रहे हैं या फिर कोई इंसान आपके साथ शेयर कर रहे हैं और आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, वो आपको सपोर्ट कर रहे हैं। जैसे कि अभी बताया, कुछ के लिए फाइनेंशियल हो सकता है, यानी कि आपको फाइनेंसेस या फिर मनी से रिलेटेड हेल्प सपोर्ट चाहिए, आपको मिल रहा है, या फिर आपके किसी लव्ड वन, क्लोज वन को चाहिए, आप उनको दे रहे हैं। पीछे उधार अगर आपने लिया तो हो सकता है इस वीक आप चुकता कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा ओवरऑल कहीं गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। आप किसी को कोई चीज़ दे रहे हैं या फिर ले रहे हैं। और देखिए जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि इन गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में आप बैलेंस ज़रूर रखें, क्योंकि जब भी भी ये बैलेंस किसी भी तरीके से किसी भी लाइफ के एरिया में बिगड़ता है तभी प्रॉब्लम और इश्यूज़ भी होने शुरू हो जाते हैं। आप नेचर को ही देखें कैसे एक बैलेंस बना हुआ है, फूल है तो कांटे भी हैं, रात है तो दिन भी है। और देखिए अगर यूनिवर्स चाहते तो पूरा दिन बना सकते थे, क्योंकि रोशनी सबको अच्छी लगती है, क्लैरिटी सबको अच्छी लगती है, लेकिन उन्होंने आधा दिन आधी रात बताई बनाई। ये बात अलग है कभी रात थोड़ी लंबी होती है, कभी दिन थोड़ा लंबा होता है, लेकिन कहीं you know एक प्रोपोर्शन, एक बैलेंस नेचर ने भी मेंटेन किया है। और इसी तरीके से जब हम अपनी लाइफ में बैलेंस रखते हैं तो अपनी लाइफ को हम बहुत आसान करते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए the emperor का कार्ड है, और इस कार्ड के हिसाब से अगर गाइडेंस देखें तो आपको ये कार्ड यही मैसेज दे रहा है कि बहुत सिस्टमैटिकली, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से आप चीज़ों को करें। जिस भी चीज़ में आप बिलीव करते हैं उसके लिए आप एक्शन इनिशिएटिव ज़रूर लें और कहीं देखिए बहुत एक अथॉरिटी भी आप अपनी मेंटेन करें, सेल्फ रिस्पेक्ट को आप बिल्कुल भी ना कॉम्प्रोमाइज़ करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है और इस कार्ड के हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ पेंटिकल्स। सबसे पहली चीज़ ये पेंटिकल्स का कार्ड है। पेंटिकल्स Tarot में कहीं मनी, पैसा, फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इन्हीं से ही रिलेटेड या तो इस वीक आपको कोई गेन, कोई फ़ायदा हो रहा है, या फिर कैसे एक गेन, कैसे एक फ़ायदा हुए आप उस पर फोकस कर रहे हैं। क्योंकि पेजेस इनिशियल स्टेजेस की बात करते हैं, किसी चीज़ की शुरुआत की बात करते हैं और बहुत you know थोड़ा थोड़ा की बात करते हैं। तो कहीं जो भी फ़ायदा हो रहा है, गेन हो रहा है, बहुत मैसिव, बहुत बड़ा नहीं होता हुआ दिख रहा है। किसी चीज़ की शुरुआत होती हुई दिख रही है या फिर कोई इनिशिएटिव आप लेना चाह रहे हैं या फिर you know किसी चीज़ की बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं। पीछे मनी, पैसे से रिलेटेड इश्यूज, मसले रह रहे थे, तो थोड़ा थोड़ा आपको इस वीक लग सकता है कि चीज़ें बेहतर हो रही हैं। तो फिर से कहूँगी एक इनिशियली चीज़ें बेटर की तरफ जाती हुई दिख रही हैं, specially with regards to money, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें। कोई नॉलेज, कोई स्किल अगर आप अपडेट करना चाह रहे थे, सीखना चाह रहे थे, तो इस वीक उससे रिलेटेड भी एक्शन इनिशिएटिव्स आप ले रहे हैं या फिर you know आप लिटरली कोई नॉलेज, कोई स्किल अपडेट कर रहे हैं। ओवरऑल ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड बहुत कुछ you know massive, बहुत कुछ ग्रेट अगेन मैं कहूँगी नहीं हो रहा है, बट ये चीज़ें बेहतर की तरफ जा रही हैं। चीज़ों की कहीं किसी लेवल पे शुरुआत होती हुई दिख रही है, जो भी आप चाहते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा you know आप चीज़ों को लेकर इमोशनल हो रहे हैं और इनफैक्ट मैं कहूँगी सेंसिटिव भी हो रहे हैं। और जब भी, भी हम इमोशनल और सेंसिटिव होते हैं ना, तो हमें छोटी छोटी सी बातें हर्ट कर जाती हैं। तो इस वीक आपने खास ख्याल रखना है कि आप इतने सेंसिटिव ना हो जाएं कि आपको नॉर्मल सी बात भी अपने लव्ड वन की बुरी लग जाए और फिर आप परेशान हों। एंड दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा आप जो भी अपने पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं उसी से रिलेटेड विजन बनाते हुए दिख रहे हैं और इन the process हो सकता है आप एक इमेजिनरी वर्ल्ड में ज़्यादा रह रहे हैं, यानी कि एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एस्पेक्ट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं, एक ख्वाबों की दुनिया में रह रहे हैं, हो सकता है विजन बना रहे हैं, लेकिन मैंने हमेशा कहा है vision without action is nothing. तो विजन दिख रहा है, ख्वाब दिख रहे हैं, ड्रीम दिख रही है, विजुअलाइजेशन दिख रही है, बट कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एस्पेक्ट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है।
और देखिए कोटेशन भी है, vision without action is nothing. तो ख्वाब देखें, लेकिन ज़रूर इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से उसको परस्यू भी कर रहे हैं, कहीं you know आप एक्शन इनिशिएटिव्स भी ले रहे हैं उसको रियलिटी में मैनिफेस्ट करने के लिए। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से एस ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि ओवरऑल एक हैप्पीनेस जॉय रहती हुई दिख रही है। और यहाँ पर देखिए गाइडेंस के हिसाब से इस कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है जो भी आप दिल से एंजॉय करते हैं, जो भी आप दिल से चाहते हैं या फिर जो आपका दिल कहता है उसकी आप इस वीक ज़्यादा मानें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था ल्यूज़ आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Virgos आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है two of pentacles. I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है वो एक रस्सी के ऊपर खड़े हुए हैं और एक बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। और देखिए जब भी, भी हम ऐसी सिचुएशन में होते हैं हमारा पूरा का पूरा ध्यान होता है कि बस हम बैलेंस मेंटेन कर लें, क्योंकि अगर ये बैलेंस बिगड़ा तो हम गिर जाएंगे और फिर हमें चोट लग जाएगी। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फंड में भी रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि कोई टेंशन है, कोई स्ट्रेस है जिसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं, बट येस एक से ज़्यादा चीज़ों में आप इन्वॉल्व रहते हुए दिख रहे हैं, एक से ज़्यादा काम आप करते हुए दिख रहे हैं और इन्हीं को ही बैलेंस करने में इतना आपका फोकस है कि एक सुकून आप नहीं महसूस कर पा रहे हैं। होता है ना, कभी हम किस तरफ लुढ़क रहे हैं, कभी हम किस तरफ लुढ़क रहे हैं। हम एक चीज़ पे अटेंशन देते हैं, हमें लगता है दूसरी चीज़ निगलेक्ट हो रही है, उस पर अटेंशन देते हैं, हमें लगता है तीसरी चीज़ निगलेक्ट हो रही है। तो इतनी सारी चीज़ों में हमारा माइंड ऑक्यूपाइड होता है, इन्वॉल्व होता है कि हम एक सुकून नहीं महसूस कर पाते हैं। तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज इस वीक आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है लिटरली कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है, आप डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि एक मन आपका हाँ कहता है, एक मन आपका ना कहता है। तो कहीं देखिए ओवरऑल बहुत एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी नहीं महसूस कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है इस चीज़ को आप बहुत इंजॉय कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं कि भाई अब एक स्टेबिलिटी आए और एक चीज़ पे हम फोकस करें, एक चीज़ पे हम अटेंशन दें। तो देखिए ये Weekly रीडिंग है और जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कोई स्ट्रेस वाली बात नहीं है, बट ये जो बहुत सारी चीज़ें आपके प्रोफेशनल फ्रंट में चल रही हैं इसको लेकर आप थोड़े से ऑक्यूपाइड रहते हुए दिख रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल चीज़ों को लेकर नहीं होना चाह रहे हैं या फिर नहीं हो रहे हैं, बहुत लॉजिकली माइंड से डील कर रहे हैं, हो सकता है थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं और बहुत स्ट्रिक्टली मैं कहूँगी चीज़ों को डील कर रहे हैं। इस वीक आपको ऐसे लग सकता है बस ब्लैक एंड वाइट ही होता है, कोई और रंग नहीं है, ये हाँ है या फिर ये ना है, आप you know in between किसी भी चीज़ में नहीं रहना चाह रहे हैं। और फिर से कहूँगी बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं। आपका कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है, आपका कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट हो सकता है और किसी को ये आपका कम्युनिकेशन बुरा भी लग सकता है। तो मैं आपको यहाँ पे यही कहूँगी कि आप ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा सा ख्याल रखें कि इतने ब्लंट ना हो जाएं कि सामने वाले को आपकी बातें हर्ट करें, क्योंकि यहाँ पे क्वीन का कार्ड है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल है या फिर मेल हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं, जो बहुत लॉजिकल हैं, जो बहुत माइंड से डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करते हैं, वो बहुत आपको सपोर्ट कर रहे हैं किसी चीज़ के लिए, वो बहुत कोऑपरेटिव हो रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है या तो आप थोड़े से सेल्फिश हो रहे हैं चीज़ों को लेकर या फिर कोई इंसान है आपकी लाइफ में जो थोड़े से सेल्फिश हो रहे हैं। तो देखिए कभी-कभी ना हमें थोड़ा सा सेल्फिश तो मैं नहीं कहूँगी, but every time you know हमें सेल्फ लव तो प्रैक्टिस करना ही चाहिए, खुद को प्रायोरिटाइज करना चाहिए, या फिर मैं कहूँगी कि एक बैलेंस मेंटेन करना चाहिए। जितनी इंपॉर्टेंस हम सामने वाले को दे रहे हैं उतनी खुद को भी देनी चाहिए। और अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको लगे कि आप थोड़े से सेल्फिश हो रहे हैं, इसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि ऐसी एनर्जीज बहुत टेम्प्रेरी फ़ायदा लेकर आती हैं। और अगर कोई इंसान है जो बहुत सेल्फिश तरीके से आपके साथ रह रहे हैं तो उनको ज़रूर इस वीक आप अवॉइड करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी आप काम कर रहे हैं पूरा फोकस, पूरा कॉन्सेंट्रेट आप उस पर कर रहे हैं, बहुत एक डिवोशन डेडिकेशन से चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। जो भी और प्रोफेशनल्स आपके प्रोफेशनल फ्रंट से कनेक्टेड हैं, आप उनसे इंटरेक्ट कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं और कहीं you know बहुत डिस्कशंस भी किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही रहते हुए दिख रहे हैं। और ये डिस्कशंस कहीं हवा में बिना किसी बात के नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। कोई एक सॉलिड मुद्दा, कोई एक सॉलिड मोटिव आप लेकर चल रहे हैं और बहुत कॉन्क्रीट तरीके से डिस्कशंस आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। तो बहुत एक सीरियसनेस, सीरियसनेस इनफैक्ट मैं नहीं कहूँगी, फिर से कहूँगी डिवोशन, डेडिकेशन के साथ चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं और इसी चीज़ के लिए जो भी और लोग आपके साथ हैं वो आपको काफ़ी अप्रिशिएट भी कर रहे हैं। टीम वर्क में आप काम करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, तो all in all professional front काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि आपका कोई खास लव्ड वन है या फिर ओवरऑल ही क्लोज वंस हैं जो आपको इग्नोर कर रहे हैं, निग्लेक्ट कर रहे हैं, कहीं आपको इतना ज़्यादा अपनी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं कर रहे, इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। एक रिजेक्शन सा किसी लेवल पे या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर हो रहा है। देखिए मैंने कहा या तो आप महसूस कर रहे हैं, क्योंकि कितनी बारी होता है ना सामने वाला राइट फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं है, हमें कुछ कह देता है, हम उसको गलत तरीके से इंटरप्रेट करते हैं, एक नेगेटिव सेल्फ टॉक हमारे माइंड में चलती है और हमें लगने लगता है कि सामने वाला हमें अटेंशन नहीं दे रहा है, हमें इग्नोर कर रहा है, लेकिन ये रियलिटी नहीं होती है। और एट टाइम्स देखिए सच में ही सामने वाला हमें इतना अटेंशन नहीं दे रहा होता है, तो कुछ भी हो सकता है, या तो ऐसा हो रहा है या फिर आपको महसूस हो रहा है। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को लेकर भी छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। अब देखिए ये सब के लिए डिफर करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आपने किसी को पैसे उधार दिए और आप उनसे वापसी चाह रहे हैं, आपको नहीं मिल रही है। कुछ के लिए हो सकता है आप कोई चीज़ खरीदना चाह रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि पैसे थोड़े से कम पड़ रहे हैं। तो देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफर करेगा। यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड सिंपली कहता है या तो you know आपके लव्ड वंस या कोई खास लव्ड वन आपको इग्नोर कर रहा है, निग्लेक्ट कर रहा है, आपको अपनी चीज़ों में इंक्लूड नहीं कर रहा है, या फिर मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि शायद you know आपको इस वीक ऐसा लग सकता है कि आप सही हैं और आप दूसरे का पर्सपेक्टिव ही नहीं देखना चाह रहे हैं, दूसरे का व्यू पॉइंट ही नहीं जानना चाह रहे हैं। तो अगर ऐसा आप भी पाएँ ज़रूर खुद को चेक करें, क्योंकि देखिए ऐसा नहीं होता है कि हम हमेशा ही राइट होते हैं, सामने वाला हमेशा ही गलत होता है। हाँ ये हो सकता है कि आप सेवेंटी एट्टी परसेंट राइट हैं, वो ट्वेंटी थर्टी परसेंट राइट हैं, लेकिन थोड़ा बहुत तो सही वो भी बोल रहे होंगे, थोड़ा बहुत तो सही वो भी कह रहे होंगे। तो थोड़ा सा न्यूट्रल होके चीज़ों को देखने की कोशिश करें, थोड़ा सा न्यूट्रल होके चीज़ों को समझने की कोशिश करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हाई प्रीस्टेस और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक्टिवली आप चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, नहीं होना चाह रहे हैं, एक बैक सीट ले रहे हैं, थोड़ा सा किसी लेवल पे विदड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे बैक सीट लेने के, विदड्रॉ करने के सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहता है कि आप बहुत विजडम के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, आप बिल्कुल भी इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं और इसीलिए आप उतना एक्टिवली किसी भी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं। और इस वीक मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें, मनी, पैसा आपके लिए सोर्स ऑफ हैप्पीनेस नहीं रहता हुआ दिख रहा है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी, पैसे से रिलेटेड आपको गेन फ़ायदा नहीं होगा, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, लेकिन आप इन चीज़ों पे उतनी अटेंशन नहीं दे रहे हैं। आप अपनी इनर वॉइस, इनर सेल्फ, अपनी you know intuition को ज़्यादा फॉलो करते हुए दिख रहे हैं और उसी के हिसाब से आप चीज़ों को डील भी करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। क्योंकि हाई प्रीस्टेस से एक सीक्रेसी भी मेंटेन करने की बात करती है, तो या तो आप अपने कोवर्कर्स, कुलीग से कोई चीज़ हाइड कर रहे हैं या फिर उनकी तरफ से आपको ऐसे लग सकता है कि वो एक सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं, कोई चीज़ आपसे छुपा रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है because high priestess is not a negative card. In fact high priestess का कार्ड सेटिस्फेक्शन, कंटेनमेंट की बात करता है और कुछ ऐसा भी इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकता है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ की फिक्र, किसी चीज़ की चिंता आपको परेशान कर सकती है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि इतना ज़्यादा परेशान हो रहे हैं कि आप रात को अच्छे से सो भी नहीं पा रहे हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और वैसे भी nine of swords is a minor arcana card. Minor arcana card minor ही चीज़ों की बात करते हैं और देखिए इस रीडिंग से गाइडेंस लेके आप चीज़ों को बेहतर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़, कुछ के लिए हो सकता है कि वाकई में कुछ इशू, कुछ मसला है और अगर आपको लगे कि वाकई में सीरियसली कोई ऐसी बात है तो आपने प्रॉब्लम पे फोकस नहीं करना है, आपने उसके सोल्यूशन पे फोकस करना है, कैसे आप उसको सॉल्व कर सकते हैं उस पे फोकस करना है। क्योंकि जब आप ऐसा करेंगे आपको उस चीज़ का हल मिलेगा, आप उसको सॉल्व करेंगे, आप बेटर फील करेंगे। और बहुत सारे चांसेस हैं स्कॉर्पियोज कि रियलिटी में कोई ख़ास मुद्दा नहीं है, कोई ख़ास बड़ी बात नहीं है, कुछ चीज़ें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं और आप एक राइट फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं हैं, आप उन छोटी-छोटी सी चीज़ों को नेगेटिव एनर्जी दे रहे हैं, अपने माइंड में बड़ा बना रहे हैं और ख़ुद को परेशान कर रहे हैं। तो इस वीक सबसे पहली चीज़ स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में आप लोगों के लिए होगी कि आप खुद के साथ बैठें और थोड़ा सा एनालाइज करें कि वाकई में कोई प्रॉब्लम वाली बात है या नहीं है। क्योंकि देखिए फिर से कहूँगी बहुत सारे चांसेस हैं कि कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आपका फ्रेम ऑफ माइंड राइट नहीं है और आप छोटी-छोटी सी चीज़ों को बड़ा बना रहे हैं और ख़ुद को परेशान कर रहे हैं।
तो देखिए, अगर इस चीज़ की चेकिंग आप कर लेते हैं, इस वीक को आप बेहतर करेंगे, और अगर आपने नहीं किया तो फिर आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहता है डोंट बी टू पिकी। तो अगर आप बहुत ज़्यादा ही पिकी, बहुत ज़्यादा ही सिलेक्टिव चीज़ों को लेकर हो रहे हैं, यानी कि you know आपको जल्दी जल्दी कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे, चॉइस नहीं ले पा रहे, कोई काम आप करना चाह रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, जो कि हमने पर्सनल फ्रंट में देखा भी कि आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, तो इस चीज़ को ज़रूर आपने चेक करके करेक्ट करना है। ऑल इन ऑल देखिए, हो सकता है कि थोड़ा सा आप लो फील कर रहे हैं, उतना एक एक्साइटमेंट, उतना एक एंथुजियाज्म नहीं रहता हुआ दिख रहा है, तो आपने कॉन्शियसली you know effort करना है, अपने आप को किसी ऐसी चीज़ में इन्वॉल्व करना है जो कि एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लेकर आए। क्योंकि देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट के मिसिंग रहने की बात करते हैं। पर्सनल फ्रंट में हमने देखा आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, और प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत वाइजली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, और दोनों ही सिनेरियो में आपने कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर करना है जिससे कि एक एंथुजियाज्म आए, एक्साइटमेंट आए। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है, और इसके हिसाब से सारे ही ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द मैजिशियन. द मैजिशियन के कार्ड को लिटरली देखें तो मैजिकल एनर्जीज की बात करता है, और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सभी सेजिटेरियस के प्रोफेशनल फ्रंट में कोई मैजिक होगा, कोई मिराकल होगा, बट येस, जिस चीज़ की हो सकता है आपने उम्मीद खोई, आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, वो इस वीक हो रही है, उसी से रिलेटेड कुछ पॉजिटिव होता, होता हुआ दिख रहा है। होता है ना कभी-कभी हम किसी चीज़ को लेकर you know बहुत ही नाउमीद हो जाते हैं, हमें लगता है ये तो पॉसिबल ही नहीं है, ये तो हो ही नहीं सकता। एंड ट्रस्ट मी, जब हम ऐसी एनर्जीज में आते हैं ना, तभी उसके होने के चांसेस एक्चुअली में ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन इस वीक कहीं उसी से ही रिलेटेड कुछ ना कुछ तो पॉजिटिव होता हुआ दिख रहा है। कुछ सेजिटेरियस की मैजिशियन वाली एनर्जीज हो सकती हैं। अब देखिए मैजिशियन क्या करता है, बहुत ही फोकस, बहुत ही कंसंट्रेशन के साथ अपना काम करता है और जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड होते हैं वो लेता है। और कहीं ऐसा ही सेजिटेरियस आप भी करते हुए दिख रहे हैं। आपको बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस हो सकता है अपने गोल, अपने मकसद पे इस वीक आ रहा है कि किसी भी हालत में आप इसको तो अब अचीव कर ही लेंगे। कुछ इश्यूज, कुछ मसले हुए तो उनको भी आप डील कर लेंगे, या फिर you know वो आपके सामने पावरलेस हैं और कहीं आप उनको ओवरकम कर लेंगे। तो बहुत एक you know strong energies, बहुत एक सेल्फ श्योरिटी वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, बहुत कॉन्फिडेंस आपके लिए आता हुआ दिख रहा है, या फिर मैं कहूँगी कि आपको अपने गोल, अपने मकसद पे आता हुआ दिख रहा है। तो ऑल इन ऑल बहुत ही एक पॉजिटिव आपका प्रोफेशनल फ्रंट रहता हुआ दिख रहा है।
इस वीक अगर अपने गोल, अपने मकसद को पाने के लिए आपको थोड़ा सा चीज़ों को मैनिपुलेट करना पड़े, डिप्लोमेटिकली डील करना पड़े, तो उसके लिए भी आप रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि इस वीक अगर आपको लगा कि भाई घी सीधी उंगली से नहीं निकलता है तो आप टेढ़ी करके निकाल लेंगे, लेकिन घी आप ज़रूर निकालेंगे और कहीं you know एक सक्सेस भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है लिटरली या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं या फिर उससे रिलेटेड प्लानिंग रह रही है या फिर you know एक मूवमेंट, एक शिफ्ट आता हुआ दिख रहा है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत स्टक फील कर रहे थे, बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे थे, तो इस वीक आप उसमें से बाहर निकल रहे हैं या फिर निकल निकलना चाह रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है change of place, change of residence या तो हो रहा है या फिर आप चाह रहे हैं या उसी से रिलेटेड प्लानिंग कर रहे हैं। तो देखिए एक न्यूट्रल सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और पीछे जो भी चीज़ें आपको परेशान कर रही थी, बॉदर कर रही थी, उनसे आप दूर जाना चाह रहे हैं या फिर जा रहे हैं। तो इस हिसाब से देखें तो ये वीक थोड़ा सा you know बेहतर ही रहता हुआ दिख रहा है, बट कुछ बहुत ग्रेट भी नहीं इस वीक पर्सनल फ्रंट में हो रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है why make things so much more difficult than they need to be. तो यहाँ पे देखिए ये कार्ड कहीं आपको ही कह रहा है कि चीज़ें इतनी डिफ़िकल्ट नहीं है, चीज़ें इतनी मुश्किल या फिर इतनी ख़राब भी नहीं है जितना आपने उनको समझ लिया है या फिर जितना आपने उनको बना लिया है। और देखिए ये वाली एनर्जी ज़्यादा पर्सनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में तो मैजिशियन का कार्ड कहता है आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं अपने गोल, अपने मकसद को लेकर, लेकिन पर्सनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले आपको बॉदर कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए गाइडेंस का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि इतनी डिफ़िकल्ट चीज़ें नहीं हैं जितना आपने उनको अपने मन में बना रखा है। तो थोड़ा सा पॉज करके आप इस चीज़ पे फोकस करेंगे या फिर इस चीज़ को एनालाइज करेंगे तो आपको रियलाइज़ होगा कि लाइफ इज़ वेरी सिंपल और हम ही लोग इसको कॉम्प्लिकेट करते हैं। और अगर आप परेशान हो रहे हैं तो आपके पास बहुत एक ईजी ऑप्शन है, आप उसको चूज़ कर सकते हैं और चीज़ों को फिर से कहूँगी अपनी लाइफ में आसान कर सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स।
और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को लेकर, किसी खास इंसान को लेकर या फिर किसी भी चीज़ को लेकर काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल हो रहे हैं। कहीं एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एस्पेक्ट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है और कहीं you know emotions के ही बेसिस पर आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि पास से कोई इंसान, कोई सिचुएशन, कोई इवेंट आ रहा है या फिर पास्ट की किसी चीज़ पे आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और अगर ऐसा है तो देखिए थोड़ा सा पॉज करके ज़रूर समझ लें कि ये जो भी पास्ट की चीज़ आपको परेशान कर रही है, परेशान तो मैं नहीं कहूँगी, जिस पे आप फोकस कर रहे हैं, क्या ये आपको ग्रो करने में हेल्प कर रही है, क्या ये आपके प्रोफेशनल फ्रंट में प्रोग्रेस लाने में हेल्प कर रही है या फिर थोड़ा सा आपको डिमोटिवेट कर रही है। अगर आपको you know progress और ग्रोथ में हेल्प कर रही है, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखिए पास्ट से हम बहुत कुछ सीखते हैं और उसी सीख को जब हम रियल लाइफ में अप्लाई करते हैं तो दोबारा से हम गलती नहीं करते हैं और चीज़ों को बेहतर करते हैं। और पास्ट का इतना ही रोल होता है हमारी लाइफ में। तो अगर ऐसा हो रहा है बहुत अच्छी बात है, लेकिन कहीं आप पास्ट में अटक रहे हैं, पास्ट में आप you know चीज़ों को ज़्यादा देख रहे हैं, इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं और कहीं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, आपकी ग्रोथ हैम्पर हो रही है, तो इसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और देखिए कहीं कुछ के लिए पास्ट से कोई इंसान इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आके आपको थोड़ा सा इमोशनल मेंटल सपोर्ट भी दे सकता है, आपको थोड़ा सा मोटिवेट भी कर सकता है, आपको थोड़ा सा बेटर भी फील करा सकता है। तो देखिए अगर जो भी चीज़ इमोशंस की वजह से आपको ग्रो और प्रोग्रेस करने में हेल्प कर रही है, उसको ज़रूर आप परस्यू करें। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि भाई आपके इमोशंस की वजह से आप थोड़ा सा डिमोटिवेट हो रहे हैं, चीज़ें ग्रोथ प्रोग्रेस की तरफ नहीं जा रही हैं, तो ज़रूर उसको चेक करके let go करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक कुछ ना कुछ पॉजिटिव चेंज आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है। अब देखिए ये पॉजिटिव चेंज सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कोई व्हीकल आप खरीदना चाह रहे हैं, खरीद रहे हैं और ओवरऑल के लिए पीछे किसी भी चीज़ में अटका हुआ महसूस कर रहे थे, बहुत स्टक फील कर रहे थे, तो उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, एक मूवमेंट शिफ्ट आती हुई दिख रही है और थोड़े से आप इम्पल्सिव होते हुए दिख रहे हैं, थोड़ी सी आप जल्दबाजी करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए इमीडिएट एक्शन लेना बहुत ज़रूरी भी हो जाता है कभी-कभी और लेने में कोई हर्ज भी नहीं है जब उसकी रिक्वायरमेंट हो, लेकिन इन द प्रोसेस जब हम इम्पल्सिव हो रहे होते हैं, जल्दबाजी कर रहे होते हैं, तो कहीं हम बिना सोचे समझे बहुत सारी चीज़ें कर जाते हैं जो उस टाइम हमें नहीं समझ में आता है और बाद में हम परेशान होते हैं। और इनफैक्ट मैं कहूँगी उस टाइम भी हमारा सबकॉन्शियस माइंड इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहा होता है और कहीं you know deep down हम रेस्टलेस भी फील कर रहे होते हैं, एंग्शियस भी फील कर रहे होते हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज आप पर्सनल फ्रंट में महसूस कर सकते हैं और आपके लिए गाइडेंस यही होगी कार्ड की तरफ से।
कि आप इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें। एंड यस, अगर इस चीज़ को आप चेक कर लेते हैं तो ये वीक आपका ठीक ठाक या फिर बढ़िया जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है इट्स ओके टू क्राई। तो कोई चीज़ अगर आपको बॉदर कर रही है, परेशान कर रही है, उसको मन ही मन सप्रेस करने की बजाय अगर आपको रोना आ रहा है, आप बुरा फील कर रहे हैं, तो उस टाइम पे आप you know थोड़ा सा रो लें। ट्रस्ट मी, रोने से ना वेंट आउट होता है और हम बेटर फील करते हैं। जैसे कभी-कभी होता है ना, हमें नोजिया हो रहा है और हम बड़ा ही गंदा अंदर से फील कर रहे होते हैं, तो जब हम वॉमिट करते हैं तो उसके बाद हम बेटर फील करते हैं। इसी तरीके से कोई भी चीज़ आपको परेशान कर रही है, आप उसका वेंट आउट करें। अगर रोना आ रहा है तो एक टाइम अलॉट करें। इसका मतलब ये नहीं कि मतलब आप रोते ही रहें, आप परेशान ही रहें। You know, थोड़े टाइम के लिए आप रो लें और उसके बाद ज़रूर आप उसमें से अपने आप को बाहर निकालने की कोशिश करें। फिर से कहूँगी, रोना आ रहा है रो लें, लेकिन एक टाइम लिमिट तक आपने रोना है। ये नहीं कि आप पूरा दिन रात अब रोते ही जा रहे हैं, क्योंकि एक इनर्शिया भी होता है। हम जिस एनर्जी में बहुत ज़्यादा रहते हैं उसी में हम डीप चले जाते हैं और एक टाइम आता है हम इतने डीप चले जाते हैं कि निकलना मुश्किल हो जाता है। तो टाइम अलॉट करें और फिर कैसे अपने आप को बेटर फील करा सकते हैं, कैसे अपने आप को खुश कर सकते हैं, हैप्पी कर सकते हैं, उसके ऊपर आप ज़रूर फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है रिन्यूअल और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को या फिर ओवरऑल ही आप नए सिरे से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, नए सिरे से चीज़ों को कर रहे हैं। इन द प्रोसेस हो सकता है कि कुछ चीज़ों को एंड कर रहे हैं, कुछ नई बिगनिंग्स कर रहे हैं और इसी के लिए आप थोड़े से क्रिटिकल, थोड़े से जजमेंटल भी होते हुए दिख रहे हैं। होता है ना, हम बहुत ही एक एनालिटिकल मोड में चले जाते हैं, क्या सही है क्या गलत है, और उसी के हिसाब से हम डिसीजंस और चॉइसेस लेना चाहते हैं। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप सिंपली you know चीज़ों को रिफ्रेश करना चाह रहे हैं और चीज़ों को रिफ्रेश करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है जब किसी चीज़ में हम स्टक होते हैं। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं।
और जैसे कि मैंने आपको बताया, आप काफ़ी एनालिटिकल हो रहे हैं, थोड़ा सा पीछे मुड़कर भी हो सकता है देख रहे हो क्या आपने किया जिससे कि आपको फ़ायदा हुआ, क्या पीछे आपने किया जिससे कि आप परेशान हुए, और उसी के ही बेसिस पर आप डिसीजंस और चॉइसेस लेना चाह रहे हैं। तो ऑल इन ऑल देखिए, प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड रिन्यूअल का कार्ड कहीं एक न्यूट्रल एनर्जीज की बात करता है। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि बस थोड़ा सा एक पॉज लेते हैं और देखते हैं कि किस चीज़ की ज़रूरत है ग्रोथ और प्रोग्रेस के लिए, किस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है उसको let go करते हैं, जिस चीज़ की ज़रूरत है उसको परस्यू करते हैं। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। ये कार्ड सेलिब्रेशन की बात करता है, रीयूनियन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है तो ये सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपकी फैमिली में या फिर you know आपके किसी क्लोज्ड वन की मैरिज हो रही है, कुछ के लिए हो सकता है कि नामकरण हो रहा है, या फिर you know कोई भी सेलिब्रेशन हो सकती है। यहाँ पर जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, सिंपली हो सकता है कि आप अपने लव्ड वंस के साथ गेट टुगेदर कर रहे हैं, या फिर आप अपने पुराने फ्रेंड्स के साथ रीयूनियन कर रहे हैं, या अगर आप करना भी चाह रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, तो भी थ्री ऑफ कप्स का कार्ड आ जाता है। तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। या फिर you know बहुत जो आपके क्लोज सर्कल के लोग हैं आप उनके साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं। सिंपली you know अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ भी अगर आपकी ज़्यादा ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग हो रही है तो भी कहीं थ्री ऑफ कप्स की एनर्जीज होती हैं। तो कहीं इस तरीके का आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। ओवरऑल फिर से कहूँगी, फन, मज़ा, मस्ती रहती हुई दिख रही है, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग रहती हुई दिख रही है। आप ज़्यादा सोशलाइज करते हुए दिख रहे हैं, ज़्यादा लोगों से इंटरैक्ट करते हुए, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए the hermit का कार्ड है और ये कार्ड कहता है there are some things that must be done on your own. तो देखिए पर्सनल फ्रंट में हमने देखा कि बहुत ज़्यादा आप लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, बहुत सोशलाइज कर रहे हैं, और कहीं हर्मिट का कार्ड आपको ये मैसेज देता है कि ओवर कोई भी चीज़ ना करें, अपने लिए भी you know थोड़ा सा टाइम स्पेस रखें और बहुत डिपेंडेंट किसी, किसी के भी ऊपर ना हो। थोड़ी चीज़ें या फिर कुछ चीज़ें आप अपने तक ही रखें और उसमें बहुत सारे लोगों को ना इन्वॉल्व करें, और कुछ चीज़ें आप इंडिपेंडेंटली करें, आप बियॉन्ड द पॉइंट किसी की हेल्प ना लें, किसी का सपोर्ट ना लें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस कर सकते हैं, या फिर किसी लेवल पे आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अब वो स्टेबिलिटी, वो सिक्योरिटी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ रही है और कैसे you know further आप इन्वेस्टमेंट्स करें अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, उसके बारे में भी सोचते हुए दिख रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ कुछ पाइसेस या फिर काफ़ी सारे पाइसेस के लिए हो सकता है किसी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं। इस वीक आप चेंजेस के लिए रेडी नहीं हैं, इस वीक आप थोड़े से रिजिड, थोड़े से फिक्सेटेड किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही होते हुए दिख रहे हैं। अब ये जनरल रीडिंग है तो ये रिजिड फिक्सेटेड एनर्जी सबके लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि किसी बात को आपने पकड़ा हुआ है, किसी चीज़ को आप क्लिंग कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने you know काम करने के तरीके को लेकर आप रिजिड हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अपनी विचारधारा, थॉट प्रोसेस, बिलीफ सिस्टम को लेकर रिजिड हो रहे हैं। अब देखिए फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन थोड़े से रिजिड, थोड़े से फिक्सेटेड आप होते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ पाइसेस तो ज़रूर पॉज करके चेक कर लें कि ये वाली एनर्जीज़ आपको ग्रो करने में हेल्प कर रही हैं, आपके प्रोफेशनल फ्रंट में प्रोग्रेस लाने में हेल्प कर रही हैं। और अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ज़रा सा भी आपको लगे कि ये वाली एनर्जीज़ आपकी ग्रोथ और प्रोग्रेस को हैम्पर कर रही हैं तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ईगो का कार्ड है, तो लिटरली देखें ईगो इस वीक रिलेशनशिप्स में रह सकती है। और अगर हम अदरवाइज देखें तो किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही आप थोड़े से ऑब्सेसिव, थोड़े से पॉजिटिव होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर भी सबके लिए डिफर करेगा। एट टाइम्स क्या होता है ना, हम आउटकम के साथ इतने ज़्यादा अटैच हो जाते हैं कि हमें लगता है बस कुछ भी हो, मुझे तो ये चीज़ चाहिए ही चाहिए। यहाँ पे कोई चीज़ भी हो सकती है, कोई इंसान भी हो सकता है, या फिर जैसे कि अभी मैंने आपको कहा किसी भी चीज़ के लिए हम एफर्ट कर रहे हैं उसका आउटकम भी हो सकता है। और जब भी हम ओवर अटैच किसी भी चीज़ से हो जाते हैं, पॉजिटिव हम हो जाते हैं, हम ऑब्सेसिव हो जाते हैं और ये एनर्जीज हमें बहुत बहुत परेशान करती हैं। तो इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट के लिए कार्ड की तरफ से आप लोगों के लिए दो गाइडेंस होंगी। सबसे पहली चीज़ कि आपने सरेंडर मोड में रहना है। गीता में लिखा हुआ है ना, कर्म करें फल की इच्छा ना करें, तो इस तरीके की एनर्जीज में रहें, अपना बेस्ट दें, अपना कर्म करें, लेकिन कहीं आउटकम के साथ आप अटैच ना हो। फिर चाहे वो इंसान हो, चाहे फिर you know कोई चीज़ हो, कोई सिचुएशन हो या फिर आउटकम हो।
और दूसरी चीज़, अगर आपको लगे कि भाई आपकी तरफ से एक ईगो वाली एनर्जीज रह रही हैं तो उसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। देखिए, सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन सेल्फ रिस्पेक्ट और ईगो में एक थिन लाइन होती है और हमें पता नहीं लगता है कि कब सेल्फ रिस्पेक्ट को मेंटेन करते करते हम ईगो ईगोइस्टिक हो जाते हैं। तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है pause and savour the results of your success. तो कितनी बारी होता है ना कि हम और और की होड़ में लगे रहते हैं और कहीं पर्सनल फ्रंट के अगर मैं कार्ड देखूं तो उसमें ईगो का कार्ड इन्हीं एनर्जीज़ को भी कंफर्म करता है, जहाँ पे आप जो आपने अभी तक अचीव किया या फिर जो अभी तक आपको मिला उसमें सेटिस्फेक्शन नहीं पा पा रहे हैं और आपको लग रहा है कि और मिलना चाहिए और होना चाहिए, और कहीं जो भी अगेन मैं कहूँगी आपने अचीव किया आप उसको एंजॉय भी नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं गाइडेंस का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा पॉज लें और जो अभी तक अचीव किया है ना सबसे पहले उसको एंजॉय करें आगे बढ़ने से पहले। तो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।